शिक्षक साथियों नमस्कार। आइए आज हम इस वीडियो के माध्यम से नव प्रवेशी छात्रों के वर्चुअल क्लास में नव प्रवेशी छात्रों को वर्चुअल क्लास में कैसे जोड़ें, यह जो है हम जानेंगे। नव प्रवेशी यानी कक्षा पहली, कक्षा छठवीं, कक्षा नौवीं, इन कक्षाओं में हम दूसरे विद्यालय से आए विद्यार्थियों को हम कैसे अपने वर्चुअल स्कूल में उनको जोड़ सकते हैं, इसके बारे में आज हम देखेंगे। तो सबसे पहले हम कर लेंगे लॉगिन। लॉगिन के लिए आप जानते हैं अपना मोबाइल नंबर और पासवर्ड। इस प्रकार हम जो है पढ़ाई तुम्हारे द्वार के मुख्य पेज पर एंटर हो जाएँगे और हमारे मेनू ये जो तीन लाइन है वहाँ पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हमको जाना है शिक्षक के कार्य में। शिक्षक के कार्य में जब हम जा रहे हैं तो वहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस हैं। उनमें से एक ऑप्शन है वर्चुअल स्कूल में मेंबर जोड़े या संशोधन करें। आप देख पा रहे हैं यहाँ पर वर्चुअल स्कूल में मेंबर जोड़े या संशोधन करें, इसी पर हमको क्लिक करना है। जैसे ही हम क्लिक करते हैं ये हमारा वर्चुअल ग्रुप आ जाता है। इसमें कुल कितने शिक्षक हैं देखिए, आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर कुल शिक्षक और विद्यार्थियों की संख्या दिखाई दे रही है। अब हमको यहाँ पर आप देखें तो ग्रुप का नाम लिखा हुआ है, शिक्षक का मोबाइल नंबर और विद्यार्थी का मोबाइल नंबर। तो हमको यहाँ पर सबसे पहले विद्यार्थी का मोबाइल नंबर ही यहाँ पर डालना है जो दूसरे विद्यालय से बच्चे आए हैं उनका। तो यहाँ पे मैं टाइप कर देता हूँ नंबर। इस प्रकार हम नंबर को यहाँ पर टाइप कर देंगे और आप देख पा रहे हैं राइट साइड पर, किनारे राइट साइड पर खोजे का बटन है, इसको हमको क्लिक करना है। जैसे ही हम खोजे करते हैं आप देख पा रहे हैं इस बच, इस बच्चे का डिटेल आ जाता है, नाम आ जा रहा है और यहाँ पर लिंग जो है दिया हुआ है, आप देख लेंगे गलत हो, जैसे यहाँ पर गलत है इसको मैं सुधार दूंगा और इधर आप इसको खिसका लें, कक्षा का चयन करें, इसका कक्षा हमको चयन करना है तो क्लास सिक्स के लिए ये आई है तो हम क्लास सिक्स कर देंगे। और अभी नया ऑप्शन आया है विद्यार्थी का फ़ोटो अपलोड करें, तो फ़ोटो यदि आप अपलोड करना चाहें तो अपलोड कर सकते हैं यहाँ पर। और सिंपली आपको यहाँ पर जोड़े के बटन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप जोड़े करेंगे सफलतापूर्वक ग्रुप बनाया गया और ओके कर देंगे। अब देखिए आप यहाँ पर पहले देखे थे 119 छात्र थे, अब जो है 120 हो गए हैं, इसका मतलब वो जुड़ गए हैं। आपको करना क्या है, आपको यहाँ पर विद्यार्थी का मोबाइल नंबर दिया हुआ है, यहीं पर बच्चे का मोबाइल नंबर डालना है। यदि हमारे पास इस प्रकार मैसेज आता है कि कोई विद्यार्थी पंजीकृत नहीं है तो सबसे पहले इस नंबर से उसको हमको पंजीकृत करना होगा। और पंजीकृत करने के लिए आपको मेन पेज पर जाना है और वहाँ जो है विद्यार्थी पंजीयन में जाकर पंजीयन करना पड़ेगा। तो शिक्षक साथियों, आपको इसी प्रकार सभी नवप्रवेशी बच्चों का यहाँ पर विद्यार्थी का मोबाइल नंबर में मोबाइल नंबर डालना है और खोजे के बटन पर क्लिक करना है। उसके बाद लिंक का चयन कर लेना है, कक्षा का चयन कर लेना है और जोड़े। आप इस प्रकार करते हुए वर्चुअल क्लास में नवप्रवेशी बच्चों को जोड़ सकते हैं। तो साथियों, अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया हो जरूर लाइक करें, शेयर करें और जिन लोगों ने अब तक हमारे चैनल Education Ka Adda को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा लें, जिससे हमारे अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल पाएगा और आप उसको देख सकेंगे। धन्यवाद।